हेलो दोस्तों, कैसे आप सारे दोस्तों? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों, अगर आपका फेसबुक messenger पर दोस्तों आप लोग किसी भी अकाउंट को अनरिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं और वो अकाउंट आपको मिल नहीं रहा है, तो मेरी इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा कि हम लोग फेसबुक messenger का अकाउंट अनरिस्ट्रिक्ट कैसे कर सकते हैं। काफ़ी लोग ऐसे हैं जो आ, मतलब जब रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं उस अकाउंट को messenger के, और उसके बाद दोस्तों उनको वो मिलता नहीं है और वो गायब हो जाता है, क्योंकि आप लोग उसको जब वो रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं वो गायब हो जाता है और उनको ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन आपको messenger जो है वो ये ऑप्शन आपको प्रोवाइड करती है और ये आपको ईजिली मिल भी जाता है। चलें बात करते हैं कि हमें ये सब कुछ कैसे करना है और इसको किस तरीके से हम लोग क्लियर कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो दोस्तों आपको जस्ट करना क्या है, इस जगह पर दोस्तों आप देखेंगे मेरे पास एक प्रोफाइल मौजूद है, ठीक है। अब इस प्रोफाइल के ऊपर दोस्तों मुझे ये एक आइकन देखने को मिला है, मैं इसके ऊपर पहले क्लिक करूंगा। अच्छा, ये आपने रिस्ट्रिक्ट तो कर दिया, आ, मतलब कर दिया होगा, लेकिन यहाँ पर देखेंगे कि मुझे यहाँ पर ऑप्शंस देखने को मिले हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों मुझे रिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन नहीं देखने को मिल रहा। अब मैं तीन डॉट के ऊपर क्लिक करूंगा या मुझे यहाँ पर और ब्लॉक वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल रहा, लेकिन रिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मुझे यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा। अच्छा, अब यहाँ पर मैं बैक आता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों ये मेरे पास तो एक प्रोफाइल आ गई, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर आइकन के ऊपर क्लिक करूंगा और इस जगह पर दोस्तों मुझे रिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ ऐसे आपके पास अकाउंट्स होते हैं जिसका आप लोग जब वो मतलब जब वो दूसरा बंदा आपसे बात नहीं कर रहा होता तो वहां पर आपको जब वो यानी कि एक लिंक नहीं होता तो उसके ऊपर दोस्तों आपको रिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। लेकिन जिससे आपने कभी बात की हो या दोनों ने आपसे मतलब उसने भी मैसेज किया आपने मैसेज किया तो वहां पर आपको शो हो जाता है। खैर, रिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूं और यहां पर दोस्तों मैं रिस्ट्रिक्ट कर देता हूं। अच्छा, जैसे मैं रिस्ट्रिक्ट करूंगा अब वो अकाउंट यहां से ये ये जो अकाउंट है वो यहां से गायब हो जाएगा। लेकिन यहां से मैं अनरिस्ट्रिक्ट तो कर सकता हूं, लेकिन यहां से जब जैसे ही मैं बैक आऊंगा वो अकाउंट इस जगह पर मुझे नहीं मिलेगा। देख सकते हो यहां पर दोस्तों मुझे कोई भी अकाउंट यहां पर नहीं मिल रहा है। अब मुझे यहां पर करना क्या है, सबसे पहले मैं तीन लाइंस के ऊपर क्लिक करूंगा और यहां पर दोस्तों मैं सेटिंग्स के अंदर आ जाऊंगा। जैसे मैं सेटिंग्स के अंदर आऊंगा और मेरे पास यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों मुझे एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम लोग प्रोफाइल के अंदर आ चुके हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग सेटिंग के ऊपर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास ऑप्शंस काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक जगह आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड सेफ्टी का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों आपको ढूंढना है कि आपको रिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स का ऑप्शन कहाँ पर मिल रहा है, और मेरे पास दोस्तों इस जगह पर मिल रहा है तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। और यहाँ पर देख पाओगे कि मेरे पास सिर्फ एक अकाउंट रिस्ट्रिक्ट मैंने किया है और मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा और मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दूंगा। और यहाँ पर दोस्तों मुझे अनरिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और ये अनरिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। अब इससे दोस्तों आप लोग जब वो बात करना चाहें तो बात भी कर सकते हैं और यहाँ पर आपको सारे के सारे अकाउंट आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।